हे हेलो फूडीज तो आज हम लोग बनाएँगे चकली। तो ये महाराष्ट्र में बहुत फ़ेमस रेसिपी है, दिवाली पे सबके घर पर बनती है। तो आज हम लोग ट्राई करते हैं, ये बहुत ही टेस्टी और बहुत क्रिस्पी बनती है। आप इसे बना करके आराम से दो मंथ तक स्टोर करके खा सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले ना एक कढ़ाई गरम कर लेंगे, इसमें डालेंगे दो बाउल पानी और पानी में डालेंगे दो चम्मच घी, या आप बटर भी डाल सकते हो, एंड स्वाद के अनुसार नमक। और इसे पानी को एकदम अच्छे से बॉयल कर लेना है। फिर हम इसमें डालेंगे तीन चम्मच sesame seeds, मतलब सफ़ेद वाला तिल, और इसे अच्छे से उबाल लेना है। फिर हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी रवा। तो जिस बाउल से मैंने रवा लिया है ना, उसी बाउल से मैं पानी ली हूँ और इसे अच्छे से हलवा या उपमा के टेक्सचर में बना लेना है। फिर हम इसे एक परात में निकाल लेंगे या जिसमें भी आप आटा गूँथते हो उसमें आराम से निकाल लेंगे। और इसमें डालेंगे मसाले लाइक हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, और उसके बाद डालेंगे हम इसमें ये हींग, थोड़ा सा हींग डाली हूँ मैं, half tea spoon. And then हम इसमें ऐड कर देंगे ये ब्लैक पेपर, काली मिर्च की पाउडर ऐड कर देंगे हल्का सा। और मैंने इसमें हल्का सा जीरा पाउडर भी ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी थोड़ी गर्म है तो हम चम्मच का ही यूज कर रहे हैं। फिर हम इसमें डालेंगे दो कटोरी ये चावल का आटा। तो सारा मेजरमेंट ऐसे ही यूज करना है, तो फिर ये एकदम परफेक्ट बनती है, बिल्कुल भी ये कढ़ाई में टूटेगी नहीं। और फिर हम इसे चम्मच से मिक्स कर लिए। फिर ये जब हल्का सा ठंडा हो जाएगा, फिर हम हाथ में तेल लगा लेंगे और हल्का हल्का गुनगुना गर्म पानी से एक अच्छा सा डो बना लेंगे। तो इसके डो को हमें ज़्यादा टाइट नहीं रखना है, लाइक जो हम आटा गूँथते हैं ना रोटी के लिए, तो उसी टाइप का बनाना है। बट ये चावल का आटा तो ज़्यादा सॉफ्ट होता है, तो आप पानी का ध्यान दीजिएगा। तो इसे हम आ, रोटी का नहीं, बट हाँ हम कचौड़ी बनाते हैं ना, तो उसके लिए हल्का सा जो टाइट रखते हैं ना, उस टेक्सचर में हमें आटे को गूँथना है। और फिर इसमें तेल लगा करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सारी मॉइस्चर को ऑब्जर्व कर ले। फिर हम लेंगे ये चकली मशीन। तो ये मैंने मॉडर्न वाला मशीन यूज किया है, तो आप ये अमेज़ोन से मंगा सकते हो इजीली, मैंने अमेज़ोन से ही लिया है। तो ये बहुत ही अफोर्डेबल भी है और यूज करना भी काफ़ी इजी है। तो हम इसमें हर एक में तेल लगा लेंगे ताकि आटा उसमें चिपके ना और हमें बाद में क्लीन करने में भी बहुत आसानी हो। सभी को तेल लगा करके अच्छे से सेट कर लेंगे। और जो हम लोग चकली का जो फ्रेम होता है ना, चकली बनाने का, वो फ्रेम यूज किया है। इसमें almost twenty to twenty five frames आए हैं। तो हम वो चकली का फ्रेम वो लगा लेंगे एंड फिर आटा का ऐसे एक लंबा सा डो बना लेंगे, जैसे कि हमारा उसमें कंटेनर है, और उसमें फिल करेंगे। तो ये टुकड़ा टुकड़ा में डो नहीं बनाना है, वरना बीच में चकली टूटेगी। एक लम एक डो बना लेना है। साथ में आप एल्युमिनियम फॉइल ले लो या बटर पेपर ले लो, और फिर हम इसे अच्छे से चकली को बंद कर ले और अच्छे से इसका चकली बना लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा सेप बन रहा है ना। तो मैं मैं खुद भी इसे फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, बट ये बहुत अच्छी बन के आई है। तो ये देखिए कितना अच्छा सेप आया है और इसे ये मशीन यूज करना भी ना काफ़ी अच्छा है।
तो मैंने सारे चकली को एक साथ मतलब लाइक अब एक बार अगर डो भरोगे ना आटा का तो ये आठ से नौ चकली बन के तैयार हो जाती है आराम से, नौ से दस चकली। तो ऐसे ही करके आप चकली बना लो और साथ में तेल गर्म कर लेंगे। तो चकली बना करके उसे ना तीन से चार मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। जब वो हल्की सी सूख जाएगी, फिर हम मीडियम फ्लेम पे तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। फ्लेम मीडियम ही रखना है। और उसके बाद हम चकली को दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये बिल्कुल भी नहीं टूटी ना। वो आटा गूँथने टाइम मैंने जो हल्का हल्का हाथ में तेल लगा के जो गूँथा था और जो हमारी कंसिस्टेंसी ना पानी की तो उसकी वजह से ना डो एकदम परफेक्ट बना और एक भी चकली टूटी नहीं है और बहुत जो होती है ना टाइट सी बन जाती है, वो भी नहीं, एकदम क्रिस्पी एंड सॉफ्ट है। Crispy and soft I mean कुरकुरी है और ज़्यादा कड़ी नहीं है और ये बहुत अच्छी बन के तैयार हुई है। तो ऐसी करके आप क्या करो ना, पहले जैसे जब तक ये तल रही है हाफ, तब तक हम उधर और चकली बना लेंगे तो पाँच मिनट तक आराम से सूख जाएगी तो उसे उठा करके रखने में भी इजी होगा और एक भी टूटती भी नहीं है। तो ऐसी सेम प्रोसेस करते हुए मैंने सारी चकली बना ली है। फिर लास्ट में मैं सोची थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं, क्योंकि उसमें एटलीस्ट ट्वेंटी फ्रेम्स आए हैं तो कुछ तो बनते होंगे। तो लास्ट में मैं सोची कि लास्ट के एक और दो डो से मैं कुछ अलग ट्राई करती हूँ तो मैंने ये जो बहुत सारे होल्स वाले हैं ना, ये ट्राई किया और ये फिल करके मैं बनाई। तो एकदम इसमें ना ऐसे सेवैयाँ जैसी बन रही थी लंबी लंबी। मैं सोची चलो मिक्सचर टाइप कुछ बना के देखते हैं। तो ये बनाना भी ना बहुत सूदिंग था, इतना रिलैक्सिंग लग रहा था ना जब इसे ये बहुत सारे लेयर्स आउट हो रहे थे। तो मैं सोची एक बार डो का ये बना लेती हूँ। और इतने लाइक दो बाउल चावल के आटा एंड वन बाउल सूजी में ना बहुत सारी लाइक फुल ऑफ़ प्लेट चकली और इतनी सारी ये बन के तैयार हो गई थी मेरी। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करो। दिवाली पे ऐसे भी ये चाय के साथ खाने के लिए बहुत अच्छी है तो मैंने इसे भी अच्छे से फ्राई कर लिया है। हाँ और फ्राई करने टाइम हमें ये ध्यान रखना है कि जो हम चकली रखते हैं ना तो उसे एकदम से रखने के बाद स्टर नहीं करना है। आप दो से तीन मिनट आराम से उसे वेट करो। जब वो हल्का सा आपको लगने लगेगा ना कि वो हल्का सा लाइट ब्राउन हो गया है, पक गई है तो हम उसे पलटेंगे और वो दो बार में काफ़ी है। दो बार में वो अच्छे से पक जाती है। लाइक एक बार पलटो, फिर अगले बार पलटो और वो तैयार हो जाती है। और एक मैंने ये लंबा सा लिया, कुछ तो इसे बोलते हैं गुजराती रेसिपी है ना, ऐसे बनती है कुछ तो फाफड़ा या खा टाइप। तो वो मैं सोची कि एक बार इसे ट्राई कर लेते हैं। तो ये भी बहुत अच्छी बन के निकली। ये तो फूल रही थी, सिर्फ फुली फुली सी बनी थी। तो ये भी मैंने एक बार में ही सारा रख के तल लिया था। ये बहुत ही अच्छी बनी थी, क्रिस्पी एकदम, नमक वगैरह भी एकदम परफेक्ट था। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना एंड बताना कि मुझे कैसी लगी है। दिवाली पे या नॉर्मली ऐसे चाय के लिए बहुत अच्छी है।
And thank you. तो आप बताओ एक बार रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट करो कि कैसी लगी आपको। And don't forget to like share and subscribe my channel and happy Dhanteras to everyone. तो इस दिवाली पे भी आप भी अच्छी अच्छी स्नैक्स ट्राई करो, बनाओ, खाओ और इन्जॉय करो। Happy Dhanteras and happy Diwali to you.